क्या ये कुछ नया देखने को मिला है हमें? तो यार पता तो होगा कि एरोस now पर रिलीज हो चुकी है Flesh नाम की वेब सीरीज, जिसके टोटल में एट एपिसोड्स है। लेकिन एपिसोड्स मत पूछो अभी, पहले पैसे दे के आओ, क्योंकि उसके लिए भी प्रीमियम मेंबरशिप खरीदनी पड़ेगी सारे एपिसोड्स देखने के लिए। और अगर फ्री में देखना है तो भाई साहब वेबसाइट पर जाओ और सिर्फ पहला एपिसोड देखकर वापस आ जाओ, क्योंकि पहला एपिसोड ही वहां पर फ्री दिखा रहा है और बाकी सारे एपिसोड्स के लिए पैसे ले रहे हैं। सब पैसे का है तो खेल है बाबू भैया। तो इसके टोटल में आठ एपिसोड्स है और हर एपिसोड थर्टी फाइव से फोर्टी फाइव मिनट्स का है। और लिटरली मुझे ये वेब सीरीज देखते हुए ना शिवाय वाली मूवी की याद आ रही थी, मतलब अजय देवगन की जो शिवाय मूवी थी उसकी थोड़ी सी याद आ रही। तो अगर इसका ट्रेलर देखा है तो इतना तो पता चल ही गया होगा कि ये वेब सीरीज बेस्ड है ह्यूमन ट्रैफिकिंग पर, जहां पर बहुत ही बड़े बड़े माफिया आपको देखने को मिलेंगे इसमें। अब ऐसी स्टोरी हम लोगों ने बहुत बार देख चुकी है हिंदी मूवीज में और बहुत सारी वेब सीरीज में ही, तो क्या इसमें कुछ नया है? तो ये जानने से पहले बात कर लेते हैं इसकी बेसिक सी स्टोरी की। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो इसकी बेसिक सी स्टोरी में कुछ ऐसा होता है कि एक एन आर आई लड़की होती है जिसका नाम होता है जोया, और वो शायद इक्कीस साल की होती है, इक्कीस इयर्स की होती है, और वो हो जाती है किडनैप। अब उसके माता पिता जो है वो पुलिस में कंप्लेन कराते हैं और पुलिस में किसके पास जाते हैं? ए सी पी राधा के पास। अब ए सी पी राधा जो है उनका रोल प्ले किया है हमारी स्वरा भास्कर ने। अब क्योंकि ए सी पी राधा के पास केस आ गया है तो लिटरली सारी हिंदी मूवीज के जैसे इसमें भी केस आ गया पुलिस के पास, तो पुलिस इन्वेस्टिगेशन करेगी, कुछ क्लूज मिलेंगे और फिर माफिया पकड़ा गया, खेल खत्म, कहानी क्लोज। तो बिल्कुल ऐसा ही होता है इस मूवी में भी, क्योंकि ये भी हिंदी मूवी है, वेब सीरीज है, तो क्या करें। तो फिर ए सी पी राधा का जो इन्वेस्टिगेशन है तो वो आगे बढ़ाती है, वो यानी कि स्वरा भास्कर इन्वेस्टिगेशन आगे बढ़ाती है, और आगे चलते चलते इन्वेस्टिगेशन में उन्हें ये पता चलता है कि ये सिर्फ किडनैपिंग का मामला नहीं है, ये तो ह्यूमन ट्रैफिकिंग का मामला है सीधे सीधे। और सिर्फ यही नहीं, उन्हें इन्वेस्टिगेशन करते करते ये भी पता चलता है कि ये किसी छोटे मोटे गैंग का काम नहीं है, इस इलीगल काम को करते हुए बहुत बड़े बड़े लोगों का काम है, बहुत वेल सोसाइटी के वेल नोन लोगों का काम है इसमें। और इस इलीगल काम का जो नेटवर्क है ना वो बहुत ही दूर दूर तक फैला है, बहुत ही बड़े बड़े लोगों से कनेक्टेड है ये। और इसी खोजबीन में स्वरा भास्कर चली जाती है कोलकाता, क्योंकि उन्हें लगता है कि कोलकाता में इसका मास्टर माइंड है जो कि माफिया है, और माफिया का रोल प्ले किया यानी कि मेन विलन का रोल प्ले किया है अक्षय ओबरॉय ने, जिनकी एक्टिंग बहुत ही कमाल की लगी इस वेब सीरीज में। और लिटरली अक्षय ओबरॉय की एक्टिंग देखने के बाद मुझे लगा ना कि स्वरा भास्कर से भी अच्छी एक्टिंग वो कर रहा है, क्योंकि कभी कभी होता नहीं है कि हिंदी मूवीज में कभी कभी विलेंस की जो एक्टिंग होती है वो हीरो से भी अच्छी होती है, और यही बात हुई इस वेब सीरीज में भी, जो कि अक्षय ओबरॉय ने जो एक्टिंग की है ना बहुत ही लाजवाब एक्टिंग की है, बहुत ही रियलिस्टिक एक्टिंग। तो अब क्या स्वरा भास्कर उस लड़की को बचा पाएगी? लेकिन अब ये केस सिर्फ उस लड़की का नहीं रह गया, बहुत सारे लोगों का रह गया है जो कि इस इलीगल काम के विक्टिम बन जाते हैं हर दिन हर घंटे। तो स्वरा भास्कर निकल पड़ती है अपने ही मिशन पर कि अब सभी को बचाना है, कुछ भी हो जाए, और उस माफिया की यानी कि मेन विलन यानी कि हमारे अक्षय ओबरॉय की तो बैंड बजानी है कुछ भी हो जाए। तो ये तो बात हो गई इसकी बेसिक स्टोरी की। लेकिन स्वरा भास्कर की जो एक्टिंग थी, जितना मैंने सोचा था उससे भी अच्छी एक्टिंग कर गई वो, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ फालतू के सीन्स नहीं दिखाने थे, यहाँ पर एक्शन सीन्स भी दिखाने थे और उन्होंने एक्शन सीन्स को भी बहुत ही बखूबी से निभाया। और अक्षय ओबेरॉय की तो एक्टिंग पर मुझे विश्वास ही नहीं था कि इतना अच्छा कर लेंगे, लेकिन यहाँ पर तो हिला के रख दिया मुझे। मतलब मैं तो सोचा भी नहीं था कि इतनी अच्छी एक्टिंग उनको आती भी है। और वो एक ऑथेंटिक माफिया लगे जो कि बीच बीच में गाली दे रहे हैं, मार धार करने की बात कर रहे, खून खराबा कर देंगे, सब कर देंगे, इसलिए माफिया से कम नहीं लग रहे वो। और इस मूवी में आपको एक्शन सीन्स भी भरपूर दिखेंगे, जैसे कि पुलिस ऑफिसर जो होते हैं यानी कि हमारे स्वरा भास्कर, वो कैसे गन चलाती है, कैसे गोलियां चलाती है, कैसे गुंडों को ठिकाना लगाती है और सब कुछ कुछ ऐसे ही। हालांकि इस मूवी में ज्यादा सस्पेंस नहीं है, लेकिन लिटरली ये कह सकता हूं मैं कि ये एक एक्शन मूवी है जहां पर आपको बहुत सारे एक्शन सीन्स देखने को मिलेंगे, बहुत सारे एक्शन सीक्वेंस देखने को मिलेंगे, ना केवल सिर्फ स्वरा भास्कर से बल्कि सामने आने वाले गुंडों से भी अच्छे खासा एक्शन दिख जाता है। और इसकी जो सबसे अच्छी बात थी वो था इसका डार्क टोन, इसका डार्क थीम। अब डार्क टोन मतलब काला टोन नहीं, मतलब डार्क म्यूजिक चल रहा था। इसका मतलब जैसे होता नहीं इंटेंस सीन्स आने पर एकदम रोंगटे खड़े हो जाए, ऐसा बैकग्राउंड म्यूजिक चले, बिल्कुल वैसे। और ऐसे सीन्स दिखाए जाते थे कि सही में लगता था रोंगटे खड़े हो ही जाएंगे। इस मूवी में कहीं कहीं पर रेड कलर के सीन्स आ जाते थे, जिससे कि लगता था कि बहुत ही डार्क चीजें होने वाली है, बहुत ही इंटेंस चीजें होने वाली है, और होती भी थी। तो उससे लगता है कि बहुत ही एंगेज एंगेजिंग मूवी है और बहुत ही अच्छी लगती है वो थीम। और पहले ही बता दूं कि इसको फैमिली के साथ देखने लायक मूवी नहीं है ये, क्योंकि इसे पहले ही रेट कर दिया गया है एटीन प्लस के लिए, क्योंकि इसमें बहुत ही ज्यादा वॉयलेंस है और कुछ वैसे सीन्स भी है, हालांकि खतरनाक सीन्स है और कुछ वैसे सीन्स है, इसलिए इसको एटीन प्लस रेट किया गया है। और फैमिली के साथ मत देखना मत देखना एडवाइस दे रहा हूँ। और अब अगर इसे पर्सनल रेटिंग देनी हो तो पांच में से तीन स्टार काफी है, क्योंकि एवरेज वेब सीरीज है, क्योंकि ऐसी स्टोरी की और प्लॉट की वेब सीरीज और मूवीज हम लोगों ने बहुत बार देख चुकी है, इसमें कुछ भी नया नहीं है। हालांकि एक्टिंग और परफॉर्मेंस से कुछ अलग दिखता है, लेकिन उतना भी नहीं दिखता है कि बहुत बार देखो, एक बार देख सकते हो काफी है एक बार के लिए। तो फिर यहीं पर हम लोग का रिव्यू खत्म होता है। तो यार अगर वीडियो पसंद आया तभी लाइक करना, शेयर करने का मन हो तभी शेयर करना, और अगर ये दोनों काम कर दिया है तब तो सब्सक्राइब के बटन पे भी क्लिक कर ही देना, एक ही क्लिक तो करना है, उससे क्या जाता है। और फिर हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करना मत भूलना, क्योंकि वहां पे भी हम लोग बहुत ही अच्छे और थोड़े अजीबो गरीब पोस्ट डालते रहते हैं। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड, क्योंकि यहीं पे हम लोग बहुत सारी अच्छी वीडियोस डालने वाले हैं और जिससे कि इन्फॉर्मेशन बढ़ेगी। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा।